आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में कह रहा है on heating water from zero degree Celsius to hundred degree Celsius its volume. So हमें बताना है कि जब वाटर को हम हीट करते हैं ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक, तो इसका वॉल्यूम का बिहेवियर बताना है कि ऑप्शन में क्या है, increase increases at each degree Celsius, first increase till four degree Celsius then decreases, first decreases till four degree Celsius and then increase remain same. तो जैसे कि हम जानते हैं कि वाटर का क्या होता है, वाटर की जो डेंसिटी, तो जैसा कि जानते हैं कि हम कि वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम डिक्रीज होता है अगर अगर डेंसिटी इंक्रीज होता है तो। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो चार डिग्री सेल्सियस रहता है उस पर क्या होता है, उसकी डेंसिटी जो होती है वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है। Density of water maximum, maximum को एम एम ए एक्स से डिनोट कर रहा हूँ, मैक्सिमम एट फोर डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ और जैसे कि जानते हैं कि हम डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी इक्वल टू होता है, डेंसिटी अगर हम रो से डिनोट करें तो रो इक्वल टू क्या होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि क्या है, रो जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम के। तो हम जैसा कि जानते हैं कि जीरो से फोर डिग्री सेल्सियस तक क्या होता है, उसकी डेंसिटी जो होती है वो इंक्रीज होती है, मतलब क्या है, मैक्सिमम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पे। तो one from zero degree to four degree Celsius क्या होता है, डेंसिटी जो रो होता है वो इंक्रीज होता है। तो इससे क्या हो जाएगा, वॉल्यूम जो यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम ये क्या इंप्लाई करेगा, वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये क्या होगा, वॉल्यूम डिक्रीज होगा। उसके बाद क्या है, उसके बाद अगर हम देखें फोर डिग्री सेल्सियस से four degree Celsius to hundred degree Celsius पे क्या होगा, इसकी डेंसिटी जो है मैक्सिमम फोर डिग्री है। उसके बाद फिर फिर क्या होगी, उसके बाद डिक्रीज होगी, डिक्रीज होगी तो ये क्या इंप्लाई करेगा, यहाँ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो फिर क्या होगा, वॉल्यूम जो होगी वो इंक्रीज करने लगेगी हर डिग्री पे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या आ रहा है, जीरो से फोर डिग्री सेल्सियस तक डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ क्या कौन सा ऑप्शन आएगा, first decreases till four degree Celsius, उसके बाद क्या रहा, देन इंक्रीजेस। तो फोर डिग्री सेल्सियस के बाद क्या हो रही है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है। तो इससे हम देख सकते हैं कि हमारा सी ऑप्शन मैच कर रहा है जो कि आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।